नमस्कार, चौथी दुनिया इंटरनेट टीवी पर आपका स्वागत है। मैं हूं रितिका और आप देख रहे हैं स्पेशल रिपोर्ट। आज मैं आपको एक ऐसे शख्स से मिलवाऊंगी जिन्हें बहुत ही कम उम्र में एक खास इच्छा हुई और उम्र और वक्त के साथ ये शौक पैशन में बदल गया और पैशन भी ऐसा कि जो मन में ठान लिया उसे पूरा ही किया। मैं बात कर रही हूँ देश के पहले Shaolin Warrior की, जो चीन के प्राचीन मठ जाकर शाओलिन की ट्रेनिंग लेने वाले पहले भारतीय हुए। चीन के Shaolin Temple में छह साल की तपस्या के बाद Kanishka thirty first generation Shaolin warrior बनकर भारत वापस आए। बचपन से शर्मीले कनिष्क नई ऊर्जा, नया आत्मविश्वास और नए उत्साह के साथ वतन लौटे और शाओलिन में रुचि रखने वाले लोगों को इसमें ट्रेनिंग देने लगे।
एम एन सी की नौकरी छोड़ पहुंच गए चाइना के Shaolin Temple. छह साल की जी तोड़ तपस्या के बाद नई ऊर्जा, नया आत्मविश्वास, नए उत्साह के साथ वतन लौटे Kanishka Sharma, देश के पहले thirty first generation Shaolin warrior monk बनकर।
आज हमारे साथ हैं इंडिया फर्स्ट Shaolin Warrior. सबसे पहले इनसे जानते हैं कि Shaolin Warrior क्यों कहते हैं। सर, Shaolin Warrior क्यों कहते हैं?
शाओलिन चीन के प्राचीन मठ में से एक कुंफू का मठ माना जाता है, जिसको हिंदुस्तानी बुद्धिस्ट मंक बातुओं ने शुरू किया था सिक्स सेंचुरी में। और छठी शताब्दी के आखिरी में एक और हिंदुस्तानी बुद्धिस्ट मंक गए थे जिनका नाम था बोधिधर्मा। बोधिधर्मा ने वहां पे अठारह ब्रीदिंग एक्सरसाइज, अठारह लोहान चीगोंग स्टार्ट किया और पांच एनिमल्स जो थे, tiger, crane, leopard, snake, monkey, इनको मिला के उन्होंने ब्रीदिंग प्रोसेस डेवलप किया। उस प्रोसेस से होते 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 उन्होंने पहला फॉर्म डेवलप किया, the eighteen hands of Lohan. Lohan एक वर्ड है जिसको संस्कृत में अरहत कहते हैं। अरहत मीन्स एनलाइटेंड मंक।
तो अठारह एनलाइटन हैंड्स उन्होंने बनाया। शाओलिन में भी नॉर्थ शाओलिन है और एक South Shaolin है। South Shaolin का भी बताऊंगा तो अठारह लोहान कैसे बना था। तो ये मंक्स अपने आप को, क्योंकि Shaolin Temple सिल्क रूट का पार्ट था, जंगली जानवर बहुत अटैक करते थे उस वक्त जंगल में, तो अपनी प्रोटेक्शन के लिए उन्होंने फाइटिंग करने की मेथड्स निकालने शुरू हुए। और जब टैंग एम्परर को तेरह मंक्स ने बचाया, उसके बाद इनको वॉरियर मंक्स की उपाधि मिली गई कि उन्होंने लड़ाई की और इन थर्टीन मंक्स ने स्टिक के द्वारा टैंग एम्परर को बचाया था। बहुत फेमस मूवी थी जेटली की आई थी Shaolin Temple, the thirteen monks saves the Tang Emperor. उसके नाम से तब से दो डिवीजन हो गए, एक शाओलिन फुल्ली इंडोक्ट्रिनेटेड मंक्स है जो टेम्पल के अंदर रहते हैं, शादीशुदा नहीं है, सेलिबेसी फॉलो करते हैं। दूसरा वॉरियर मंक्स है, फाइटिंग मंक्स जो फाइटिंग करते हैं। I am a thirty fourth generation warrior lay monk, a secular disciple in Shaolin Temple.
Bharat से चीन कैसे पहुंच गए आप इस आर्ट को?
मैंने मे बी सात साल का था तो मैंने मूवी देखी थी thirty six chambers of Shaolin. वो मूवी देख के मैं हमेशा अपने पिताजी को कहता था मुझे शाओलिन जाना है, शाओलिन ही सीखना है। बल्कि उस वक्त वहाँ पे इंडिया में कोई शाओलिन सिखाता नहीं था, इसलिए मैंने कराटे से स्टार्ट किया, ओकिनावा गोजुरियो, फिर मैंने कुंफू तुआ किया, हिंदुस्तानी कलरी पैट किया, और सन दो हज़ार में मैंने एम बी ए किया अपना, वापस आया, जॉब की, और दो हज़ार के आखिरी में मैंने रिजाइन करके Shaolin Temple जाने का डिसीजन ले लिया कि I should do something which I love doing.
Shaolin सीखने के पीछे आपका मकसद क्या था? कोई खास पर्पस था, कोई खास एम था, या फिर आपका अपना शौक है केवल?
मैं बताया ना, हर आदमी की लाइफ में एक एक ड्रीम होता है। कोई अमिताभ बच्चन बनना चाहता है, कोई सबसे बड़ा जर्नलिस्ट बनना चाहता है, कोई करोड़पति बनना चाहता है। मैं Shaolin Temple जाना चाहता था। वो मूवी ने मुझे इतना फैसिनेट किया कि मेरी लाइफ में शाओलिन बहुत ज्यादा मायने रखता था। तो अल्टीमेटली जब मैं वहां पहुंचा और मैंने अपने आप को देखा, and there was nothing else I could have asked from God.
Shaolin सीखने के बाद आपकी लाइफ में क्या क्या चेंजेस आए?
अगर आप मेरे स्कूल टीचर से पूछेंगे तो मैं बहुत शाय और बहुत टिमिड किस्म का लड़का था, पीछे बेंच बैक बेंचर था, आगे स्टेज में आके कभी बोलता नहीं था। पहला चेंज ये आया कि आज मैं तीन सौ, पाँच सौ, छह सौ, सात सौ लड़कों के या लड़कियों का सेमिनार लेता हूँ, इंटरनेशनली जाके सेमिनार्स लेता हूँ, इतने लोगों से बात करता हूँ। एक लाइफ में एक अलग कॉन्फिडेंस मेरे अंदर जो आया, एक स्पिरिट, एक मार्शल आर्ट्स के प्रति जो एक वे ऑफ लाइफ है वो समझने का एक तरीका जो मेरे अंदर आया, और ये डिसिप्लिन हर चीज में आगे बढ़ने के लिए सिर्फ मार्शल आर्ट्स दे सकता है आपको।
मार्शल आर्ट्स बेसिकली ये सिखाता है कि दूसरों पे वॉर कैसे करना है, या फिर ये सिखाता है कि आपको कैसे बचना है?
मार्शल आर्ट्स एक चाइनीज शब्द से निकला है, वो ये, वो मतलब मार्शल, ये मतलब the way towards enlightenment by coordinating your body, mind and spirit together. इसका मतलब ये है कि we learn to fight so that we don't fight. मैं अपने आप को बचाना जानता हूं, लेकिन इसका मतलब नहीं कि मैं सड़क में चलते हर आदमी को मार दूं।
मार्शल आर्ट्स सबसे पहले बना था आपकी हेल्थ के लिए, ताकि आप आपकी लॉन्ग लाइफ हो, आपको कोई बीमारी नहीं हो, आपकी मसल्स अच्छी हो। दूसरा, आपने देखा है कि जब हम टेक्निक करते हैं हमारा स्टूडेंट गिरता है, लेकिन वो गिर के वापस खड़ा होता है। तो पहली शिक्षा मार्शल आर्ट्स से ये मिलती है कि इस लाइफ में आप सौ बार गिरेंगे, आपकी लाइफ में फाइनेंशियल क्राइसिस आएगी, आपके लाइफ में इमोशनल क्राइसिस आएगी, हो सकता है हस्बैंड वाइफ के बीच में डिवोर्स हो जाते हैं, बहुत सारी प्रॉब्लम्स आएगी, एक टीचर स्टूडेंट के बीच में प्रॉब्लम आती है, but you have to stand up again and and walk through that life.
And walk through the life.
That is the first thing of martial arts, that never give up, keep walking.
वापस लौटते हैं सर शाओलिन पे।
हाँ,
शाओलिन के फॉर्म्स के बारे में बताएं, शाओलिन क्या है इसके बारे में बताएं।
शाओ मतलब स्मॉल, लिन मतलब फॉरेस्ट। शाओलिन में दो फॉरेस्ट रेंजेस है, शाओशी और दाओशी। शाओ शाओशी छोटी छोटी पहाड़ है, दाओशी बड़ा पहाड़ है। शाओशी की वैली में जो टेम्पल बनाया गया था उसको Shaolin फॉरेस्ट बोला गया था। छोटी पहाड़ी के जंगल में जो टेम्पल बना वो बना Shaolin. This little forest temple was called Shaolin Temple. ये उस टेम्पल का मतलब है। लेकिन आज it became the biggest centre of kung fu. Shaolin monks जो रियल मंक्स हैं, बहुत फ्रॉड मंक्स भी हैं, और जो रियल मंक्स हैं, फाइटिंग मंक्स हैं, they are very very tough mentally and physically, they are very tough. But उनके चेहरे से आपको सिर्फ कामनेस दिखेगी। वहां पे आ, मेरी सबसे पहली शिक्षा जो थी मुझे मेरे मास्टर दंग जाओलियन ने दी थी। दंग जाओलियन के बाद मेरे को Shi Hengjun जो मेरे मास्टर हैं उन्होंने मुझे अडॉप्ट किया। उसके बाद मेरे को she sushi जो थे, honorary abbot of Shaolin Temple, उन्होंने मुझे लिया because मेरे मास्टर मुझे उनके सामने टेस्ट कराने ले गए। He was the legend of Shaolin Temple actually. Sushi sushi के बाद जो मेरे गुरु उसके बाद बने, क्योंकि मेरे मास्टर Shi Hengjun फ्रांस चले गए, तो वहां पे मैं फिर शिंगशाओ जो मेरे गुरु हैं उनसे मैंने सीखा। उसके बाद यान फेंग और यानजी जो मेरे गुरु हैं, जो नॉर्थ Shaolin Temple हैं। हालांकि जो South Shaolin Temple है, एक बहुत बड़ी कहावत है, the northern legs, north की टांग, साउथ का हाथ, the southern hand, बहुत ही फेमस कहावत है। और वो इसलिए क्योंकि नॉर्थ में बर्फ बहुत पड़ती है तो सब जैकेट पहन के रहते हैं, so they kick very fast. South में पानी बहुत होता है and they can not move, so they practice blindfold, blindfold practice करते हैं और स्टिक uh, होके लड़ते हैं, because दूर जाएंगे तो प्रॉब्लम आ जाएगी। तो वहां से पहला सिस्टम निकला था वुजू। Shaolin Temple जब जला था तो पांच मंक्स वहां से भागे थे। वो पांच मंक्स पांच अलग अलग स्टाइल प्रैक्टिस करते थे Shaolin Temple के। लोहान चुआन, दामो स्टाइल, आपका मंकी स्टाइल, क्रेन स्टाइल। तो ये पांच अलग अलग स्टाइल्स को मिला के इन्होंने बनाया फाइव एंसेस्टर बॉक्सिंग, वुजू चुआन और गोरचो। वुजू से इन्होंने निकाला Southern Shaolin, eighteen Lohan, splitting bamboo tactics. उससे निकली विंगचुन, विंगचुन मैं अपने Shaolin India के सबसे सीनियर इंस्ट्रक्टर को बुलाऊंगा, तो मैं उनके साथ आपको करके दिखाऊंगा कि ब्लाइंड फोल्ड होके हम कैसे ट्रेनिंग करते हैं। पंच मारा और मैंने रोका और मैंने इन्हें पंच मारा, अब हम दोनों के हाथ फंस गए क्योंकि कीचड़ है तो किक नहीं मार सकते। यहाँ से ड्रिल स्टार्ट होती है चीसाओ, because मैं इनको फील करता हूँ। तो सबसे पहले ड्रिल है डॉन चीसाओ, जैसे इनका हाथ यहाँ पे लगा दिया ट्रेनिंग के लिए, मैं इनको पुश करूंगा, अब ये मुझे पंच कर रहे हैं तो हम लोगों को कुछ दिख नहीं रहा, लेकिन चीसाओ होता क्या है, अब जैसे मेरे हाथ है और मैं चाहता हूं कि ये मेरे को टच करे, और मेरी आंख बंद है, मैं आपसे बात कर रहा हूँ, but so I see from the touch and I don't see from the eyes. तो मैं चाहता हूं कि अरुण मुझे कहीं पे भी पंच मारे, सर टच करें, कहीं से भी मेरे को मारने की कोशिश करेंगे। तो ये ड्रिल है सॉफ्टनेस यील्ड्स हार्डनेस। इसका बेस्ट एग्जांपल मैं आप इसे करवाता हूँ। आप ये हाथ रखिए, एक हाथ एक हाथ इधर रखिए, और ये टाइट है, ओके। आप मुझे धक्का दीजिए पूरी ताकत से, और दीजिए, और पूरी ताकत से धक्का दीजिए। मैं पीछे जा रहा हूँ ना, तो because मैं हार्ड हूँ। अभी धक्का दीजिए आप, दीजिए और दीजिए। तो पावर जो है वो होती है स्पीड गुणा मास। मास तब आता है जब हाथ आपका ढीला हो जाता है। तो पावर जो है वो होती है स्पीड गुणा मास। मास तब आता है जब हाथ आपका ढीला हो जाता है। तो ये प्रोसेस ची साओ, डॉन ची साओ, डोंग साओ, लॉप साओ और डबल हैंड स्टिकिंग से ये निकल के आता है। ये जो फॉर्म बना था एटीन लोहान, जिसमें बहुत सारे क्लोज क्वार्टर फाइटिंग मूवमेंट है, बार बार इस तरीके के हैंड मूवमेंट जो आपको नॉर्थ में नहीं दिखेंगे, उसका जैसे मैं आपको एक मूवमेंट दिखाता हूं। ये मूवमेंट का हर एक एप्लीकेशन ये है, जैसे उन्होंने पंच मारा, दो हाथ, मतलब उनकी आंख काटी फिर आंख काटी, इन्होंने रोका, वो आंख काटी फिर रोका, फिर आंख काटी, वो non stop touch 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 करते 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 you have to get inside the person, उसकी सेंसिटिविटी फील करके ये सब चीजें की जाती हैं। तो इस तरह शाओलिन जो फॉर्म्स है वो अभी कम से कम प्रिजर्व्ड अस्सी फॉर्म है Shaolin Temple में। उसके बाद अठारह वेपन्स आते हैं, मैंने कुछ आपको करके दिखाए, यिनशोगोन, युआचुआन, spear, nine section with chain, ये अलग अलग वेपन्स है, अठारह वेपन्स है। उसके बाद चिन्ना लॉकिंग सिस्टम जो अभी हमने करके दिखाया। तो जैसे अगर मैं आपका रिस्ट पकड़ लेता हूं और आपको अगर छुड़ाना है तो आप कैसे छुड़ाएंगे इसको?
Probably by moving my hand.
No, simple science. मेरा दरवाजा कहाँ है?
Uh, yeah, yeah.
ये है। आप उंगली खोलिए और सांप की तरह हाथ को कॉइल करिए इधर की ओर, इसे आप पकड़िए,
Hmm. हाँ,
कॉइल आउट। मैंने पकड़ा, Coil out.
हाँ, हाँ.
तो ये thirty-six negative locking system, seventy-two positive locking systems and thirty-two Shaolin Sanshou locking systems Shaolin में। एक चीज आपको जो हमने नहीं दिखाई थी यहाँ पे वो है Shaolin take down, Shaolin wrestling. बहुत डेंजरस है, जो लोग प्रैक्टिस भी करते हैं। टेक डाउन से बहुत हैवी थ्रोज हैं करने के लिए, क्योंकि शाओलिन पूरा प्रेशर पॉइंट्स पे आ, इस आपके आर्म से लेके यहाँ तक हर जगह प्रेशर पॉइंट्स हैं, हर पॉइंट पे हमारे। अगर ये मुझे पकड़ते हैं यहाँ से, पकड़िए, I don't need to do anything but I grab him, he leaves me, grab again, I grab him, he leaves me, he grabs my collar, I grab him, he leaves me, he grabs my neck, I grab him, he leaves me. Pressure points are very very important. Similarly, जैसे ये प्रेशर पॉइंट है, बहुत कॉमन है, बहुत आगे दिखाते हैं, T M joint, it's a very pressure point. अगर आप कॉमन प्रेशर पॉइंट अगर आप यहाँ पे किसी के मार देंगे, जॉ will come out. पूरे शरीर में बहुत सारे आपको प्रेशर पॉइंट्स दिखेंगे। सिमिलरली जैसे any kick, see he gives me a kick, I parry out, femoral artery, press the point. So effort is very little when you do Shaolin Kung Fu. Soft yet very hard.
Yeah.
So that is a whole philosophy of uh, Shaolin. Fulcrum को कैसे ब्रेक करते हैं वो ही यहाँ पे uh, सबसे ज्यादा सिखाया जाता है। और ये फलक्रम ब्रेक करना बचपन में सब लोग करते हैं, अगर आपने देखा है, ये आके पीछे से लात मार दी तो घुटना नीचे हो गया। तो अगर मुझे इस आदमी को गिराना है, I will do the same thing जो आप बचपन से करते हैं।
आप बच्चों को सिखाते भी हैं, किस तरह के लोग आपके पास सीखने के लिए आते हैं शाओलिन?
जी, सब छोटे बच्चे भी आते हैं, बड़े लोग भी आते हैं, आप लोगों के एज के भी आते हैं, सब लोग आते हैं।
तो हाँ,
सबका इंटेंशन अलग अलग होता है सीखना। कोई Self Defense सीखना चाहता है, कोई martial arts as a philosophy की तरह सीखना चाहता है, कोई uh, सिर्फ कॉम्बैट सीखना चाहता है। तो बट एक प्रोसेस है। पाँच से पंद्रह साल के बच्चों को ज़्यादा हिटिंग नहीं कराते, उनका basic mental development, physical development, neuromuscular program उनके लिए बनाया गया। लड़कियों के लिए अलग प्रोग्राम है। वुमेन एम्पावरमेंट में हम मैं बात करूंगा, जैसे आपके नेल्स हैं, आपके नेल्स को यूज करना,
हाँ, अच्छा,
जो वुमेन्स की पावर्स हैं वो ही पावर यूज करते हैं। वुमेन को ये सिखाते हैं चीसाओ, वुमेन को ये, because if I am soft Don't move. Why? Because I'm loose and he's pushing me. He pushes me here. I'm just relaxed. But I try to push. I go back and I'm loose. I'm still there. और एग्जीक्यूटिव्स के लिए अलग है। अगर आप इसको देखेंगे, सिर्फ आदमी को डिसबैलेंस करने के लिए मेरे को अपना आपकी प्लेसमेंट, अगर मैंने एक्चुअली कुछ किया नहीं, बस I just moved inside. और wrist, when he grabs my collar, if you see this, you can actually dislocate the joint. Even when he's uh, punching me, you see, पूरा जॉइंट सब कुछ निकल के हाथ में आ जाता है आदमी का। So that is very very uh, dangerous process to do. और आर्मी वालों के लिए एक दूसरा सिस्टम जो मैं करता हूँ वो है पिकिरी टर्शिया काली, जो शाओलिन से अलग है, तो वो सिर्फ आर्मी और स्पेशल फोर्सेस के लिए सिखाता हूँ। और ये पुलिस वालों को सिखाते हैं। आपको पास हथकड़ी नहीं है और क्रिमिनल को आजकल ऐसे लेके जाते हैं, जरूरत क्या है उसको, बस इतना मोड़ लीजिए तो वो कहीं भाग ही नहीं सकता कोई भी criminal, he will stay with you. The touch जो हम प्रैक्टिस करते हैं Shaolin, which is very very dangerous. See this phoenix और this और even this, they hit him here, the person will collapse right now, there and then. सांस लेनी मुश्किल हो जाती है आदमी की।
इस तरह के प्रैक्टिसेस जो भी सीखते हैं आप, चाइना जाकर सीख कर आए हैं और हमारा वहाँ खान पान अलग होगा सीखने के दौरान।
हाँ,
यहाँ नॉर्मल लोग, हम जैसे लोग या साधारण लोग सीखने आते हैं, तो क्या उनको सीखने में कोई परेशानी नहीं होती उनके अपने लाइफस्टाइल होने की वजह से जब आप सिखाते?
यहाँ पे तो कोई परेशानी नहीं होती, because Hindustan में तो लोग हफ्ते में तीन बार दो घंटे के लिए, एक घंटे के लिए आते हैं और उस तरीके से ट्रेनिंग नहीं कराते बाकायदा। अगर शाओलिन की ट्रेनिंग अगर आप देखें तो छः सात घंटा एक दिन में करना कोई आसान काम नहीं है। पहला तो ये माबू या जामा कहते हैं, इस पोजीशन में दो घंटे तक बैठना, ये तो सबसे पहली एक्सरसाइज है। लोग तो चार मिनट बाद लोगों की टांगें कांपने लगती है इस पोजीशन में। तो
तो आपके लिए ये सिखाना कैसे पॉसिबल हो पाया है?
ये कराते नहीं बच्चों को, to be very honest with you, कराते हैं तो एक मिनट दो मिनट से ज्यादा नहीं कराते, because Hindustan में बहुत सारी प्रॉब्लम्स है। पेरेंट्स बीच में आ जाते हैं कि आप बच्चों को हार्ड एक्सरसाइज करा रहे हैं, बच्चे का दर्द हो रहा है, ये हो रहा है, तो बहुत सारी कॉम्प्लिकेशंस हैं। लेकिन जो डेडिकेटेडली सीखना चाहता है, जैसे मेरे इंस्ट्रक्टर्स हैं, तो वो हर पेन लेके सीखने, because without pain there is no gain.
तो इस पेन के लिए ओवरकम करने के लिए भी कोई एक्सरसाइजेस होते होंगे?
Obviously you you start training, you know you do your warm up, फिर आप ट्रेनिंग करते हो, आप कूल डाउन करते हो, आप मेडिटेशन करते हो, चीगोंग करते हैं। चीगोंग का एक सेट मैं आपको करके दिखाता हूँ, यी जिंग यी जिंग सिशी गोंग चीगोंग का, which is say which is said that अगर इसके आठ पोस्चर आप प्रैक्टिस करें, ऑलमोस्ट बेनिफिट एक सौ बीस योगासन के बराबर होते हैं। It can cure cancer, hepatitis C, cervical spondylitis and various other diseases in your body. इसका एक सेट मैं आपको करके दिखाता हूँ। ये है मूविंग मेडिटेशन। स्टेल वाटर खराब होता है, मूविंग वाटर
साफ होता है,
फ्रेश होता है। तो ज्यादा देर तक अगर आप देखें, आप आलती पालती मार के बैठेंगे फिर आपके घुटने दर्द कर जाते हैं। But meditation in motion helps you to achieve calmness in motion. आप बंद कमरे में बैठ के ध्यान करें, आप बोले मैं तो बहुत काम हूँ, of course you can be calm, but अगर सड़क में चलते हुए आप मुड़े और बगल में डी टी सी बस का हॉर्न बज जाए तो लोगों की सारी मेडिटेशन भंग हो जाती है।
भंग हो जाए।
So we do meditation in nature, in chaos, but we still stay calm.
तो ये आजकल के लाइफस्टाइल के लिए बेहतर मेडिटेशन।
सबसे हाँ, कॉर्पोरेट के लिए हम बनाते हैं जिसको हम परफेक्ट कॉर्पोरेट हेल्थ बोलते हैं। आप टेबल में बैठ के इन कपड़ों में कर सकते हैं, आपको योगा मैट्स नहीं चाहिए ये सब करने के लिए, because it is internal as well as external. इसी ये है सॉफ्ट चीगोंग। हार्ड चीगोंग क्या है, जिससे हम प्रैक्टिस में अपने सर से आयरन की बार तोड़ते हैं, लोहे का रॉड तोड़ते हैं।
आप ये टोटल फॉर्म्स इंडियन बच्चों को या यहाँ आने वाले आपके यहाँ सीखने वाले लोगों को नहीं सिखाते, सिर्फ उनके जरूरत के हिसाब से?
नहीं, बिल्कुल सिखाते हैं, ये नहीं कि नहीं सिखाते, बट उसकी इंटेंसिटी, जैसे अगर हम ये दो घंटा करते हैं तो उनको दो मिनट तीन मिनट कराते हैं, लेकिन उनमें से कोई आके हमसे बोलता नहीं हमको इंस्ट्रक्टर बनना है, हमको सीखना है, ऑथेंटिक शाओलिन सीखना है, तो उसको हम फिर उस हिसाब से ग्रूम करते हैं।
अच्छा, आप क्या प्रोस्पेक्ट्स देखते हैं शाओलिन के?
शाओलिन के प्रोस्पेक्ट्स ये that the student should be honest, committed, काम, बहुत एग्रेसिव नहीं होना चाहिए। His purpose of learning should be longevity of life, to help other people and to save his family and himself. Aggression mode नहीं होना चाहिए उसके अंदर।
हमने आपको मिलवाया देश के पहले Shaolin warrior Shifu Kanishka Sharma से। अपनी एक अलग पहचान बनाकर कनिष्क ने यह साबित किया कि मन में हुई चाह के प्रति सच्ची लगन हो तो किसी भी मंजिल को पाना मुश्किल नहीं है। आइए अब आपको मिलवाते हैं शिफू कनिष्क के एक डिवोटेड स्टूडेंट से, जो चाइना के Shaolin Temple जाकर तो शाओलिन सीख नहीं पाए, लेकिन उन्होंने अपने आप को पूरी तरह से शाओलिन को ही समर्पित किया है शिफू कनिष्क से ट्रेनिंग लेकर।
परीक्षित काफले।
क्या करते हैं आप?
मैं शाओलिन का इंस्ट्रक्टर हूँ।
अ, इसके अलावा क्या करते हैं आप?
मैं फुल टाइम शाओलिन ही करता हूँ।
ओके, कब से कर रहे हैं आप?
मैं अभी साढ़े तीन साल होने लगा है।
कहाँ रहते हैं?
मैं अभी यहीं रहता हूँ पास में, but I am from Assam. So मैं शिफू कनिष्क के अंदर ही डिसाइपल हूँ, वो मेरे गुरु हैं, तो मैं यहाँ अभी इंस्ट्रक्टर हूँ।
आपको सीख कर क्या फायदा नजर आता है?
मुझे तो मेरी तो ये अब बचपन से शौक था कि लाइफ में शाओलिन करूँगा, मंक बनूंगा। तो इसमें हर किसी के लिए कुछ ना कुछ है, जैसे कि बच्चों के लिए कुछ है, बूढ़ों के लिए कुछ है, तो स्ट्रीट सर्वाइवल और लड़कियों के लिए अलग अलग चीज़ें हैं। तो मेरे हिसाब से हर किसी के लिए कुछ ना कुछ मिलेगा शाओलिन में, ये नहीं कि सिर्फ एक क्लास के लोगों के लिए है। Everyone has got something in Shaolin.
हम्म, आपको सीख कर और जब आपने नहीं सीखा था उससे पहले आपके पर्सनालिटी में क्या चेंजेस आए हैं?
जी
या मोर कॉन्फिडेंट लाइक और व्हाट?
बहुत या बहुत सारे कॉन्फिडेंस आए हैं, जैसे कि पहले जैसे मैं बचपन में जैसे मार्शल आर्ट नहीं करता था, तब कहीं भी जाने से डर लगता था, अजनबी लोगों से भी डर लगता था। लेकिन अब एक कॉन्फिडेंट आया है कि आ, मैं अपने आप को एक शाओलिनिस्ट की तरह वो कर कर सकता हूँ।
Post कर सकता हूँ,
कहीं भी किसी भी खतरा या किसी भी किस्म के
डेंजर
डेंजरस या फिर अनडेंजरस सिचुएशन से आ, खुद को वो कर सकता हूँ या बचा सकता हूँ।
बचा सकता।
तो बहुत सारे चेंजेस आते हैं, आदमी काम हो जाता है आदमी में। जैसे कि पहले मैं बहुत घबरा जाता था, छोटी छोटी बातों में परेशान रहता था, अभी मुझे कुछ वैसा फीलिंग नहीं होता है। I am very very calm. तो मेडिटेशन भी होता है ना, इसीलिए।
तो ये थे शिफू कनिष्क के ट्रेन इंस्ट्रक्टर, जो शिफू कनिष्क से ट्रेनिंग लेकर उनके ही संस्थान में आने वाले बच्चों और दूसरे लोगों को शाओलिन के Self Defense टेक्निक सिखाते हैं। अब मिलते हैं यहाँ आने वाले एक बच्चे से।
Where do you study?
D P S
In which class?
two A
Two A. क्या किया अभी अभी आपने?
Lincoln
किससे सीखते हो आप
परिचय से।
और कब से सीख रहे हो?
Five months.
Five months. मजा आ रहा है सीखने में?
हाँ।
क्या अच्छा लगता है सबसे ज्यादा?
फॉर्म्स।
क्या बनना है आपको बड़े होके? फाइटर? किसने बताया? मम्मी ने बताया सिखाने के लिए?
पापा।
पापा ने बोला? क्या बोला पापा ने? जाओ बेटा फाइटर बनो। क्या बोला पापा ने?
कमांडो।
कमांडो बनना है। अरे वाह, वेरी गुड। ये है हमारे साथ नन्हे कमांडो जो आने वाले दिनों में देश की रक्षा करेंगे।
तो स्पेशल प्रोग्राम के इस एपिसोड में बस इतना ही। जैसा कि प्रोग्राम के दौरान शिफू कनिष्क ने बताया कि शाओलिन के Self Defense टैक्टिक्स को वो महिलाओं, executive, police, military, S P G commandos और बॉलीवुड के स्टार्स को भी सिखाते हैं। आगे के एपिसोड्स में मैं आपको इन सब की ट्रेनिंग के डिटेल्स बताऊंगी और उनके कुछ अंश भी दिखाऊंगी। आप इंतजार कीजिए हमारे अगले एपिसोड का। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत और आप देखते रहिए चौथी दुनिया इंटरनेट टीवी। नमस्कार।